नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution पर। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम किसी भी डिजिटल सर्टिफिकेट को जब Download करते हैं तो उसके अंदर जो डिजिटल साइन होते हैं उसको अपडेट किस प्रकार से किया जाए या उसको वेरीफाई किस प्रकार से किया जाए। दोस्तों, उस डिजिटल साइन में कई बार क्या होता है कि Cross का निशान आ जाता है और यह Cross के निशान वाली समस्या सबसे बड़ी है जो हमारे सभी दोस्तों के सामने आती है, चाहे वो किसी भी प्रकार का डिजिटल सर्टिफिकेट हो। तो उसमें यदि Cross का निशान आ जाता है तो कई बार तो क्या होता है कि हम यदि फॉक्सिट रीडर में उसको ओपन करते हैं तो वो सॉल्यूशन हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि फॉक्सिट रीडर या अन्य किसी भी पीडीएफ रीडर में हम यदि उसको खोलते हैं तो वह Cross का निशान है जो जाता नहीं और वैलिड नहीं होता। तो इसी का सॉल्यूशन लेकर के मैं इस video में आया हूँ। दोस्तों, यदि आपको ये video थोड़ा भी पसंद आ जाता है तो आप इस video को ज़रूर लाइक करें और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखें कि आपका ये problem solution हुआ या नहीं हुआ। इसी के साथ में दोस्तों, यदि आप चैनल के ऊपर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ में बेल के आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलते रहे। दोस्तों, हमारे इस चैनल के ऊपर आपको ई मित्रा से संबंधित और सीएसए से संबंधित वीडियोज़ मिलेंगे जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक दो जो मेरे पास में सर्टिफिकेट हैं उनको दिखा देता हूं और उनका जो स्टेटस है वो भी दिखा देता हूं। दोस्तों, मेरे पास में एक दो सर्टिफिकेट भी हैं और एक राशन कार्ड है। आप राशन कार्ड में देख सकते हो कि यहाँ पर जो सिग्नेचर है वो Cross का निशान आ रहा है। इसी के साथ में आप एक सर्टिफिकेट भी देख सकते हो, ये मूल निवास प्रमाण पत्र है। तो इस मूल निवास प्रमाण पत्र में आप देख सकते हो ये टोकन नंबर है इसका, और इस टोकन नंबर वाले का आप देख सकते हो कि यहाँ पर Cross का निशान आ रहा है। तो ये हम वेरीफाई करते हैं और आप देख सकते हो कि मैंने इसे फॉक्सिट रीडर में ही ओपन कर रखा है। ये आप देख सकते हो फॉक्सिट रीडर है मेरा और फॉक्सिट रीडर में मैंने इसे ओपन कर रखा है। अब मैं इसे वैलिडेट करने की कोशिश करता हूँ। ये वैलिडेट सिग्नेचर पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर सिग्नेचर प्रॉपर्टी आ रही है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में सोर्स सर्टिफिकेट में हम जाते हैं और यहाँ ऐड टू ट्रस्ट सर्टिफिकेट इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो ओके बटन पर मैंने क्लिक कर दिया है और इसके बाद Cross और अब इसको बार बार करता हूँ तो ये है जो वैलिड नहीं हो रहा है। एक किसी प्रकार का सर्टिफिकेट मेरे पास में और है, उसको भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका टोकन नंबर ये है और इस टोकन नंबर वाले इस मूल निवास प्रमाण पत्र को भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर Cross का निशान है और इस Cross वाले को भी मैं वैलिड करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर सोर्स सर्टिफिकेट में हम क्लिक करेंगे और इनको सेलेक्ट करने के बाद में ऐड टू ट्रस्ट सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे और ओके बटन पर क्लिक करेंगे। फिर भी ये जो वैलिडेट नहीं हो रहा है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, तो बने रहिए हमारे इस video के साथ में और complete video देखिए। दोस्तों, अब आपको एक नया सॉफ्टवेयर Download करना है। उस सॉफ्टवेयर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये सॉफ्टवेयर पेड है और इसे आपको परचेज करना पड़ेगा। यदि आप परचेज नहीं करते हैं तो ट्रायल में आपको ये सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। इस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे Download कर सकते हो। तो ये सर्टिफिकेट मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों, मेरे पास में ये तीन सर्टिफिकेट हैं, एक राशन कार्ड है और दो मूल निवास प्रमाण पत्र है। तो इसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर Download करना होगा और वो होगा फॉक्सिट रीडर फैंटम, यानी फॉक्सिट रीडर फैंटम आपको Download करना है और वो भी आपको बिजनेस रूप में Download करना है। तो मेरे पास में Download किया हुआ है, इसे मैं ओपन करके दिखाता हूँ। अब आप यहाँ पर क्लिक करोगे और यहाँ ओपन विद, और जैसे ही आप ओपन विद पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो फॉक्सिट फैंटम PDF 9.0, यही आपको Download करना है और यहाँ पर लिंक भी मिल जाएगा। मैं इसको ओपन करता हूँ इसी राशन कार्ड को। यही राशन कार्ड है, मैं आपको दोबारा से दिखा दूंगा। तो हम इसे ओपन होने देते हैं फैंटम में। आप देख सकते हो कि हमारा जो फॉक्सिट रीडर फैंटम है वो ओपन हो चुका है। और यहाँ आप देख सकते हो कि ये जो सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर में हमारा जो सिग्नेचर था वो वैलिड दिखा रहा है। आप देख सकते हो कि यही राशन कार्ड नंबर है। आप देख सकते हो यहाँ पर राशन कार्ड नंबर दिया हुआ है और मैं आपको इनवैलिड वाला भी यहाँ पर राशन कार्ड दिखा देता हूँ। ये राशन कार्ड नंबर है, आप देख सकते हो इसमें है वो साइन इनवैलिड आ रहा है और यहाँ फैंटम में हम देखते हैं तो ये साइन है जो वैलिड हो चुका है। यानी यहाँ पर एक येलो कलर में आएगा तो आपको इसको क्लिक करना है और यहाँ सिग्नेचर प्रॉपर्टी में जाना है और शो सर्टिफिकेट पर जाना है। वही प्रक्रिया आपको अपनानी है और ये सारे के सारे आपको यहाँ पर जो निशान है उनको गुड का निशान आपको लगा देना है और ऐड टू ट्रस्ट सर्टिफिकेट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर मैंने कर चुका हूँ और इसके बाद में आप सिग्नेचर को वैलिड करोगे तो हो जाएगा। इसके बाद में मैं एक सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अभी मूल निवास वाला दिखा रहा था वो भी दिखा देता हूँ। इसको हम फैंटम में ओपन करेंगे तो फॉक्सिट फैंटम PDF 9.0 इसमें हम ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि ये जो सर्टिफिकेट है आप देख सकते हो इसका टोकन नंबर भी आप देख सकते हो यहाँ पर 8667 ये है और ये सिग्नेचर है जो वैलिड यहाँ पर हो चुका है। इसके बाद में मेरे पास में एक मूल निवास और मैंने जो अभी दिखाया था आपको, इसको मैं आपको दिखा देता हूँ ओपन करके। तो फॉक्सिट फैंटम में हम जाएंगे और इसे ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो कि इसका टोकन नंबर ये है जो मैंने आपको दिखाया था इसमें।
आप देख सकते हो ये एट सिक्स सिक्स सेवन वाला है और ये इसके बाद में नेक्स्ट वाला है, यानी 1938। लास्ट में आप देख सकते हो इसके डिजिट 1938, 1938। इसमें आप देख सकते हो फैंटम में ये है जो ओपन हो चुका है। तो इस प्रकार आप किसी भी सिग्नेचर को वैलिडेट कर सकते हो। तो दोस्तों आपको 9.0 ही Download करना है और ये आप किसी भी साइट से Download कर सकते हो, लेकिन ये ट्रायल वर्जन में आपको मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये video पसंद आया हो और आपकी problem का solution मिल गया होगा। दोस्तों यदि ये video पसंद आ जाता है तो video को लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखें। यदि आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।